इस वर्ष 2015 में आपके जीवन के हर छेतर में कई प्रकार से बोज आने की संभावना होगी अतै आपको संपून शक्ती और उर्जा के साथ बलपूर्वक आने वाले दबाव या संकट का सामना करना होगा अपनी भावनाओं की श्रद्धा और विश्वास को देखते हुए आने वाले अफसरों को स्वीकार करें और शीगर ही उनका समाधान भी करें तब ही आपके लंबे समय से रुके हुए कार्ये और योजनाय सुचारू रूप से चल पाएंगी इस वर्ष आपका सबसे अधिक समय सामोही करन में जा सकता है ब्रहस्पती देव आपके जीवन की शुब कामनाओं और महत्वकानशाओं के अन्वेशन में आपकी पून रूपेंड सहायता करेंगे शनीदेव महाराज आपकी सोची समझी छवी को उपर ले जाने में सहायक होंगे वर्ष के अंतिम तीन माहों में गतिहीन समय में आपके उदासीपन रहने की संभावना होगी किन्तु आप धीरता को बनाए रखें इस वर्ष आपको व्यवसायक जीवन में कुछ अलग से अनुभव और द्रिश्टी कोन की अनुभूती प्राप्त होगी व्यवसायक सफलता प्राप्त करने के लिए आपको बड़े परामर्ष और परिश्रम की आवशक्ता होगी और साथ ही साथ अपने सहकर्मियों के साथ बड़े ही सहयों की भावना रखनी होगी जिससे व्यापार में विकास होगा और आप अच्छे उन्नती और प्रतिभाकी और अग्रसर होंगे स्थिती पूर समय जैसी ही रहने की संभावना है वर्ष के अंतिम भाग में आप अपने जीवन साथी के साथ अच्छा, सुखी वे आनंद में जीवन बिता पाएंगे आपसी जगडे आदी तनाव समाप्त करने के लिए तुरंत निर्णे वे अच्छी भूमिका को प्रस्तुत करें अच्छी मिठास वाली वाणी आपके लिए लाबकारी और सुखद रहेगी वर्ष 2015 में आपका प्रेम, जीवन, स्थिर और नियंतरण में रहने की संभावना है वर्ष 2015 में आपकी वित्ये और आर्थिक इस्थिती कुशल पूर्वक रहने की संभावना है अपने कारे पर और कारे प्रणाली पर विशेश ध्यान दें होने वाले कारे को पहले से ही तै कर लें वर्ष के मध्य भाग में कुछ आपत्ती जनक वै हो सकता है इसलिए आप अपनी आर्थिक इस्थिती को देखते हुए कुछ अनौपचारी खर्चों पर नियंतरन रखें क्योंकि वै करने से आपको नुकसान हो जाने की संभावना है भविशे की सफलता आप ही के ऊपर निर्भर करती है इसलिए आर्थिक इस्थिती पर अपना पून ध्यान दें वर्ष 2015 में ग्रहे आपकी रक्षा करते हुए सहायक सिद्ध होंगे और आपका स्वास्थ सामाने रूप से स्वस्थ रहेगा आप अधिक भोजन और गलत आदतों से दूर रहें क्योंकि यह आपके स्वास्थ पर बुरा असर कर सकते हैं संतुलित आहार लें अच्छा व्यायाम करें और सैर करें इससे आपकी शारेरिक मनोबलता बढ़ेगी यह वर्ष स्वास्थ के मामले में आपको अच्छे कुशलता की और रुकावट में भी डाल सकता है आएगी धन लक्षमी और शिक्षा में सुधार होगा राशीफल 2015 की द्रिश्टी से साल के दूसरे भाग में आपके प्रेम संबंदों में बहुत ही कुशलता आएगी आपके ग्रहस्त जीवन में बहुत जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं जिसके लिए आपको मेहनत करनी होगी 2015 राशीफल के अनुसार किसी पारेवारिक व्यक्ती विशेश के लिए आप चिंतित हो सकते हैं किन्तु आपका स्वास्तिक कुशल पूर्वक रहने की संभावना है जगडे फिसाद आदी मामलों से आप दूर ही रहें आपकी तामस्प्रवर्ती या कटूवानी से इस वर्ष आपके परीजनों से कुछ जगड़ा और मनमुटाव हो सकता है जिससे आप दूर रहें और मीठा सभाव रखें भविशफवल 2015 के अनुसार यह वर्ष आपके लिए मिले जुले परिणामों को प्रकट करने वाला वर्ष रहेगा मंदिर में पीला वस्तरदान देने से आपको लाब प्राप्त होगा अपने घर में सर्व ग्रह देवों की पूजा अगनी होत्र से करने से आपको लाब की प्राप्ती होगी आस गणेशा के सभी ग्रहकों को हमारा सरहर दे धन्यवाद है और हम आपके उज्वल एवं सुख में भविशे की कामना करते हैं हम आपको यह भी विश्वास दिलाते हैं कि भविशे में भी आपको सटीक एवं उच्चतम सेवाए प्रदान करते रहेंगे